तो आज की वीडियो होने वाली है Pomeranian की मेंटेन केयर पे। आप सोचोगे कि मेंटेन करने में क्या है, सबका तो एक ही होता है, इसमें न्यू क्या है। लेकिन अलग अलग डॉग ब्रीड पे अलग तरीके से आपको एफर्ट्स डालने पड़ते हैं जिस तरह से वो प्रॉपरली मेंटेन रहे। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Pomeranian के ऊपर पूरी डिटेल में। तो शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, काफ़ी हेल्पफुल टिप्स मिलने वाली है आपको और काफ़ी सारी मिस्टेक भी आपको पता चलने वाली है। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलते रहते हैं और वीडियो को भी अभी लाइक कर दीजिए। किया तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपके पास Pomeranian है या एडॉप्ट करने वाले तो ये टिप्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। सबसे पहले थोड़ा आपको बता दूं मैं इस डॉग ब्रीड के बारे में कि Pomeranian एक one of the popular dog breed है और काफ़ी एक्टिव डॉग ब्रीड होती है ये। Pomeranian का जो फर होता है सॉफ्ट और फ्लफ़ी होता है अंडर कोट का और straight and shiny top coat होता है उनका। और इतने सारे फ़र के कारण ये डॉग ब्रीड काफ़ी क्यूट तो लगते ही है, लेकिन इनको मेंटेन करने में काफ़ी प्रॉब्लम होती है ग्रूमिंग के मामले में। तो चलिए देखते हैं इनको मेंटेन कैसे करते हैं। तो किसी भी डॉग ब्रीड को अगर आपको मेंटेन रखना और हेल्दी रखना है तो सबसे पहले पॉइंट आता है डाइट का ही। आप सोच रहे होंगे कि डाइट तो साइज़ पे आता है, ये डॉग ब्रीड स्मॉल साइज़ की है तो ज़्यादा खाना नहीं लगेगा, लेकिन साइज़ से धोखा नहीं खाइए। डॉग ब्रीड हाईली एक्टिव है जैसे कि मैंने बताया, और उनको चलने के लिए यानी पूरे दिन रनिंग करते रहे या फिर एक्टिव रहे उसके लिए उनको खाना प्रॉपरली चाहिए। तो डाइट पे ध्यान देना ज़रूरी है। अगर आप चाहे तो डाइट प्लान की वीडियो देख सकते हो, ऊपर आई कार्ड में हम तो पॉइंट पे बने रहते हैं हम। अगर आपका Pomeranian समझ लो अगर आप दो टाइम खाना दे रहे हो तो प्रॉपरली उसका फुल नहीं हो रहा स्टमक, उसको कम पड़ रहा है, तो अगर आप चाहे तो ऐसा भी कर सकते हैं कि आप उसको थ्री सेक्शन में दे सकते हैं, एक सुबह, नून और रात को। कई लोग के अलग अलग टाइम्स होते हैं अपने डॉग को फीड करना। सुबह में आप दे सकते हो, नून में दे सकते हो, रात में दे सकते हो, या फिर दोपहर, शाम या रात, अलग अलग टाइम होते हैं। लेकिन इस तरह से दीजिए, कोई भी टाइम पे दीजिए, लेकिन इस तरह से दीजिए कि उसका खाना पूरा हो सके, उसका फुल्ली सेटिस्फाइड हो सके वो जो खाया है उसने उससे। डाइट प्लान में इंक्लूड क्या हो जाना चाहिए वो बता देता हूँ मैं आपको। सबसे पहले उसको न्यूट्रिशंस मिल जाने चाहिए, प्रोटीन जो आते हैं वो मिलने चाहिए प्रॉपरली, खाना टेस्टी लगना चाहिए वरना खाना खाना छोड़ सकता है आपका डॉग ब्रीड। साथ साथ कई सारे फूड ब्रांड आते हैं जो आप उसमें होममेड फूड में मिक्स करके दे सकते हो। ये सबसे उसका डाइट प्लान काफ़ी अच्छा होगा। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट ही मैं डिस्कस कर रहा हूँ जो लोग अक्सर भूल जाते हैं या जो लोग नहीं करते उसके कारण डॉग को प्रॉब्लम होती है। सेकेंड पॉइंट आता है ग्रूमिंग। ये थोड़ा सा टफ टास्क हो सकता है आपके लिए अगर आपने पहले नहीं किया है, ज़रा भी ध्यान नहीं दिया Pomeranian के फ़र पे, क्योंकि उसके फ़र थोड़े ज़्यादा होते हैं, इसलिए वहाँ पे आपको थोड़ा एक्स्ट्रा अटेंशन की ज़रूरत है। ये डॉग ब्रीड शेड नहीं करते रेगुलरली, लेकिन जब करते हैं तो आपको प्रॉपरली उसकी टेक केयर करनी पड़ेगी, यानी शेडिंग सीज़न आता है तब। ब्रशिंग किस तरह से करनी कि उसका इनर और आउटर कोट दोनों जगह ब्रशिंग अच्छे से हो जाए, जिससे कि जो हेयर फॉल हुआ उसका वो उधर ही ना रह जाए और नए हेयर्स आ सके अच्छे से। शैम्पूज़ आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन ह्यूमन शैम्पूज़ यूज़ नहीं करने हैं। कई सारे अलग अलग ब्रांड आते हैं जो आपके डॉग की कोट को शाइनी बनाता है, साथ साथ कई और चीज़ें होती है जो कोट के लिए इंपॉर्टेंट होती है। ऐसी शैम्पू सिलेक्ट कीजिए जिसमें सब कुछ मिले आपको। याद रहे ह्यूमन प्रोडक्ट्स आप जितना यूज़ करोगे उतनी एलर्जीज बढ़ेगी, डॉग की स्किन ख़राब होगी, हेयर फॉल भी बहुत ज़्यादा होगा। तो अगर आप ग्रूमिंग की बात करें तो इसमें आपको ब्रशिंग प्रॉपरली करनी है, शैम्पूज़ अच्छे से सिलेक्ट करने हैं, ह्यूमन प्रोडक्ट यूज़ नहीं करने हैं, इन सब चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब थर्ड पॉइंट आता है जो डॉग की हेल्थ के रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो है उसकी डिवॉर्मिंग करना और वैक्सीनेशन करना। ये दोनों ही चीज़ें अगर आप नहीं करते तो डॉग के आगे चल के उसमें काफ़ी सारी डिजीज़ देखने को मिल सकती है, हेल्थ इश्यूज़ देखने को मिल सकते हैं और कई सारे लोग यही स्किप कर देते हैं। मेंटेन करना मतलब सिर्फ घर में ख्याल रखना नहीं होता, उसकी हेल्थ के लिए आपको काफ़ी कुछ करना पड़ता है। तो उनमें से सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है कि आप उनकी वैक्सीनेशन करा लो और डिवॉर्मिंग करा लो। वैक्सीनेशन का खर्चा अगर जब पप्पी होता है तब थोड़ा आता है, उसके बाद ईयरली वैक्सीनेशन लगती है। और डिवॉर्मिंग आप घर पे ही कर सकते हो, हंड्रेड या वन फिफ्टी की डिवॉर्मिंग की टैबलेट्स आती है, वो आप अपने डॉग ब्रीड को दे के कर सकते हो। वेट की सजेशन इस मामले में ज़रूर ले। इन सब का बेनिफिट क्या है कि अगर आप ये दो तो आपके डॉग ब्रीड को होंगे। तो कई सारे बेनिफिट्स में से कुछ बेनिफिट्स मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि अगर आपका डॉग ब्रीड किसी को बाइट करे तो उसको आप बता सकते हो कि मैंने इसकी वैक्सीनेशन कंप्लीट करा ली है, इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सेकेंडली उसको जैसे कैथरेक्ट हो गया, कैंसर हो गया, ऐसी कई सारी डिजीज़ होती है जो डॉग को हो सकती है, तो कुछ बातों का ख्याल रख लो, वैक्सीनेशन करा लो, तो ये डिजीज़ होंगे ही नहीं आपके डॉग ब्रीड को। नेक्स्ट पॉइंट आता है, अगर आपके डॉग ब्रीड को आपको परफेक्टली मेंटेन रखना है तो डिसिप्लिन यानी ट्रेनिंग। अगर आप अपने Pomeranian को प्रॉपरली ट्रेन नहीं करोगे तो वो आपकी बात नहीं मानेगा और कई सारे ऐसे बिहेवियर आपको देखने को मिलेंगे जिसके चलते आपको भी प्रॉब्लम होगी, कोई गेस्ट आपके घर पे आए तो उनको भी प्रॉब्लम होगी। आप बेसिक कमांड से स्टार्ट कर सकते हो, जैसे कि सीट हुआ, सेकेंड हुआ, लाई डाउन हुआ, ऐसे बेसिक कमांड्स कई सारे हैं जो आप दे सकते हो अपने डॉग ब्रीड को ट्रेनिंग के दौरान। ट्रेनिंग में एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट आ जाता है एक्सरसाइज। अगर आप अपने डॉग ब्रीड को हेल्थ इशू नहीं देना चाहते तो एक्सरसाइज काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। आप बस उन्हें दिन में एक या दो बार वॉकिंग के लिए ज़रूर ले जाए, इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी उनको। अगर ओवर फीड कर रहे हो आप अपने डॉग ब्रीड को और ओबेसिटी की प्रॉब्लम आ जाती है, यानी वेट गेन कर लेता है, तो वॉकिंग के कारण काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा, उसका वेट भी कम होगा और वो प्रॉपरली मेंटेन रहेगा। साथ साथ एक्सरसाइज करने से वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी बनेगा, उसकी बोन्स भी अच्छी रहेगी। और इसी मामले में अगर आपने डाइट प्लान बना लिया, ओवर फीड से कम कर लिया, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि कुछ डॉग ब्रीड खाते ही नहीं है, उन्हें भूख ही नहीं लगती, तो वॉकिंग करने के कारण उनको भूख भी लग सकती है। इसलिए एक्सरसाइज कराना काफ़ी ज़रूरी है। आप कुछ कुछ भी एक्सरसाइज दे सकते हो, वॉकिंग की ज़रूरी नहीं। अगर चाहे तो आप उनके साथ तो फैचिंग खेल सकते हो या फिर उनके साथ टॉय के साथ खेल सकते हो, जिससे उसकी एक्सरसाइज हो जाए। नेक्स्ट पॉइंट है जो काफ़ी सारे लोग ज़रूर से भूल जाते हैं, वो है उनकी आइज़, नेल्स और तीत यानी ओरल प्रॉब्लम्स में ध्यान देना। आपको बस हर वीक एक आदत बना लेनी है कि अपने डॉग ब्रीड को चेक करना है। सबसे पहले आइस देख लीजिए क्लियर है, साथ साथ कोई भी रेडनेस आपको देखने को तो नहीं मिल रही उसमें। उसके बाद आपकी डॉग ब्रीड की ब्रशिंग करते रहिए, साथ साथ उसके गम्स और तीत को ज़रूर से चेक करते रहिए कि उसमें कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है। कई बार उसमें प्रॉब्लम होने के कारण डॉग ब्रीड खाना छोड़ सकता है। और अपने डॉग ब्रीड के नेल्स है उनको प्रॉपरली कट करके रखिए, ज़्यादा बड़े नेल्स डॉग को प्रॉब्लम देते हैं। तो ये तीनों ही चीज़ आप हर वीक में चेक कर सकते हो। और साथ साथ जब मंथली चेकअप के लिए जाओ डॉग ब्रीड के, तब डॉक्टर के साथ आप एक बार चेकअप करने बोल सकते हो कि इनकी आइज़ और माउथ को अच्छे से चेक कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। और अपने डॉग ब्रीड को सोशलाइज ज़रूर करके रखिए, क्योंकि सोशलाइज ना होने के कारण एंग्री इश्यूज़ या फिर जो भी एंग्रीनेस है आपके डॉग ब्रीड में ज़रूर से देखने को मिल सकती है। इसलिए सोशलाइज करें दूसरे डॉग्स के साथ, आसपास आपके फ्रेंड के साथ, इससे डॉग ब्रीड काफ़ी फ्रेंडली भी बनेगा और आपके लिए अच्छा रहेगा। तो दोस्तों ये सारी टिप्स थे जिसके चलते आप अपने Pomeranian को मेंटेन रख सकते हो। ये सबको अगर आप फॉलो करो और इन पे थोड़ा थोड़ा ध्यान भी देने लग जाओ तो आपका डॉग ब्रीड परफेक्टली मेंटेन रहेगा, एक्टिव रहेगा और हेल्दी रहेगा। तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो ज़रूर से लाइक के बटन को अभी दबा दीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो मिलते रहेंगी। और मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.